नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शुभम है और आज के इस लेसन में हम लोग E Major Scale के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अपने फॉर्मूले से निकाल लेते हैं इसके नोट्स। इसमें नोट्स जो यूज होते हैं वो हैं E, F sharp, G sharp, A, B, C sharp, D sharp और E। ठीक है दोस्तों, तो हम इसकी शुरुआत करते हैं अपनी पहली छठी स्ट्रिंग 0 फ्रेट से, यानी कि ओपन से। अगर 0 2 4, ठीक है, पांचवी स्ट्रिंग पे 0 2 4, ठीक है दोस्तों, चौथी स्ट्रिंग पे 1 2 4, तीसरी स्ट्रिंग पे 1 2 4, दूसरी स्ट्रिंग पे 2 4 5 और पहली स्ट्रिंग पे भी 2 4 5। दोबारा से 0 2 4 0 2 4 1 2 4 1 2 4 2 4 5 2 4 5 और फिर यहीं से वापसी। ठीक है दोस्तों, ये था एक तरीके से बजाने का। हम दूसरा तरीका कैसे बजा सकते हैं इसे, सातवीं फ्रेट पांचवी स्ट्रिंग से। ठीक है दोस्तों, इसके लिए हमें क्या करना है, 7 9 पांचवी स्ट्रिंग पे, चौथी स्ट्रिंग पे 6 7 9, तीसरी स्ट्रिंग पे 6 8 9, दूसरी स्ट्रिंग पे 7 9 10 और पहली स्ट्रिंग पे 7 9 11 12। ठीक है दोस्तों, दोबारा से 7 9 6 7 9 6 8 9 7 9 10 7 9 11 12 और यहीं से वापस।
ठीक है दोस्तों, इसे बजाने का तीसरा तरीका देखते हैं। पहली स्ट्रिंग ओपन, 0 से स्टार्ट करना है। 0 2 4 5 7 9 11 12। ठीक है दोस्तों, दोबारा से देख लेते हैं। 0 2 4 5 7 9 11 12 और यहीं से वापस। तो दोस्तों ये था E Major Scale हमारा। इसके अगले लेसन में हम लोग F major scale के बारे में पढ़ेंगे। आपको अगर ये मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे रेट करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।